साल 2013 से जब से चाइना के प्रेसिडेंट बनते हैं शी जिन, तब से चाइना में बहुत ही सिस्टमैटिक और प्लान तरीके से या तो मस्जिदों को तोड़ दिया गया या तो उसमें इतने सारे चेंजेस कर दिए गए कि अब उसे मस्जिद कहना भी गलत होगा। इसी में आगे बढ़ते हुए चाइना के yunnanprovince में एक मस्जिद जो कि अप्रॉक्सीमेटली 21,000 square metre में फैला हुआ था, जिसमें चेंजेस करने के बाद वो अब कुछ इस तरीके से दिखता है। और ये सिलसिला 2013 से चलता हुआ आ रहा और मल्टीपल रिपोर्ट्स ये सजेस्ट करते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली चाइना में सारे मस्जिदों को या तो बदल दिया गया है या तो जो मेन मेन मस्जिद थे उसे तोड़ दिया गया। और इसी बीच मुस्लिम वर्ल्ड के प्रोमिनेंट कंट्रीज जैसे कि सऊदी अरेबिया या टर्की या बहुत हद तक यूएई, ये सारे खामोश हैं और इस खामोशी के पीछे उनके अपने वजह हैं, उनके अपने एजेंडा हैं। जिस सिस्टमैटिक तरीके से चाइना में मस्जिदों को तोड़ा जा रहा, अगर इसका 1% भी किसी और देश में हो रहा होता तो शायद पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि पूरा दुनिया मिलकर उस देश को बॉयकॉट करता और उसके ऊपर सैंक्शंस लगाता। लेकिन क्योंकि यहाँ पे चाइना है इसलिए वो बचा हुआ है और वो इस प्रोसेस को 2013 से अंजाम दे रहा। रिपोर्ट्स ये कहते हैं कि ऑलमोस्ट जो मस्जिदों को तोड़ने का या उसको चेंज करने का प्रोसेस है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। और इस प्रोसेस को चाइना में कहा जाता है सिनिफिकेशन। इसका मतलब ये होता है कि चाइना में जितने भी नॉन चाइनीज आर्किटेक्चर है या किसी भी तरीके से किसी भी आर्किटेक्चर को देख के लगता है कि वो चाइनीज कल्चर को रिप्रेजेंट नहीं करता है, तो उसको या तो तोड़ दिए जाएंगे या तो उसमें चेंजेस कर दिए जाएंगे और उसे कोशिश किया जाएगा कि उसे चाइनीज कल्चर में ढाला जाए। ये एग्जैक्टली जो आप रूफ टॉप देख रहे हैं ये चाइना के han dynasty से लिया हुआ है, जो कि इस मस्जिद के ऊपर वाले पोर्शन को तोड़ के बिठा दिया गया। अब बात रहा कि एग्जैक्टली मुस्लिम कंट्रीज चुप क्यों हैं। जहां तक बात रहा पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान भी चाइना से बढ़ चढ़कर पिछले 20-25 सालों से लोन लेता हुआ आ रहा। सेम बहुत हद तक हम कह सकते हैं सऊदी अरेबिया और यूएई के बारे में, टर्की के बारे में भी हम बहुत हद तक कह ही सकते हैं। तो ऑलमोस्ट जितने भी जो प्रोमिनेंट मुस्लिम कंट्रीज हैं वो या तो चाइना से इतने लोन लेकर रखे हैं कि वो केपेबल नहीं है कि वो चाइना के सामने खड़े होकर इन सब मामले के ऊपर वो बात करें, या तो वो चाइना के ऊपर इतना ज्यादा डिपेंडेंट है कि उनको फर्क ही नहीं पड़ता कि चाइना एग्जैक्टली क्या कर रहा। तो अगर आप इन सब चीजों को बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि रिलीजन का इस्तेमाल तभी होता है जब सामने वाले देश का इंपॉर्टेंस कम होता है, लेकिन वहीं पे अगर सामने वाले देश का इंपॉर्टेंस अधिक होता है या आप उस पर डिपेंडेंट होते हैं तो सिर्फ और सिर्फ वहां पे बिजनेस होता है, सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होता है और जो रिलीजियस मुद्दा होता है वो कंप्लीट तरीके से बैक सीट पे होता है। सो अगर हम आज के चाइना के बारे में बात करें तो लगभग 90% जो चाइनीज लोग हैं वो हान एथनिसिटी को बिलोंग करते हैं। और अगर हम वही बात करें han dynasty के टाइम पीरियड का, तो ये आप इसको रफली मान सकते हैं 200 बीसी से लेकर 200 एडी। ध्यान रखें मैं रफली कह रहा हूं। और han dynasty के टाइम पीरियड में बहुत सारे कल्चरल डेवलपमेंट हुए, चाइना के जो अलग-अलग प्रोविंसेस थे उसका यूनिफिकेशन हुआ, बहुत सारे स्कॉलर्स का जन्म हुआ और साथ में हम एक बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी का नाम सुनते हैं कन्फ्यूशियस, वो भी इसी टाइम पीरियड में थे। और उसके बाद han dynasty या हान पीरियड के टाइम पे ही चाइना में बुद्धिज्म पहुंचता है। इसके अलावा भी अगर कभी अगर हमें वक्त मिले और अगर आप पढ़ना चाहें han dynasty के बारे में तो आप कह सकते हैं कि han dynasty चाइना का एक बहुत ही सुनहरा फेस को रिप्रेजेंट करता है और इनफैक्ट ये देखा भी गया है कि प्रेसिडेंट शी जिन जब भी किसी अपने काउंटर पार्ट से मिलते हैं तो वो उस एरिया में मिलते हैं जिसके बैकग्राउंड में चाइना के उस हिस्ट्री को रिप्रेजेंट किया जाता है जो किसी टाइम पे काफी सुनहरा था। तो जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, यानी कि जो शी जिन की गवर्नमेंट है, वो कोशिश करते हैं कि चाइना में कोई भी ऐसा मॉन्यूमेंट या आर्किटेक्चर या कोई भी ऐसा साइन ना रहे जो han dynasty से मैच नहीं करता है। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि क्यों चाइना बढ़ चढ़कर चाइनीज मुस्लिम्स के ऊपर अटैक करता है और उनके जो रिलीजियस आइडेंटिटी है उसे खत्म करने का कोशिश करता है और हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक खत्म किया जा चुका है। क्योंकि शिनजियांग प्रोविंस में मेजॉरिटी ऑफ लोग वो मुस्लिम रिलीजन को फॉलो करते हैं और इनका जो लैंग्वेज है वो मोर और लेस टर्किक लैंग्वेज से मिलता जुलता लैंग्वेज है। क्योंकि पॉपुलेशन एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड है, इसलिए सरकार के लिए काफी आसान होता है इनके ऊपर क्रैकडाउन करना। वहीं अगर बात किया जाए नंबर ऑफ मस्जिद का, तो जहां पे पॉपुलेशन सबसे अधिक रहेगा मुस्लिम का, वहीं पे हम देख सकते हैं कि जो मॉस्क का जो प्रेजेंस रहेगा वो भी वहीं पे रहेगा। तो अगर हम पॉपुलेशन वाइज माने तो 56% जो मुस्लिम्स रहते हैं वो शिनजियांग प्रोविंस में रहते हैं और वहीं पे 63% जो मॉस्क है वो भी शिनजियांग प्रोविंस में ही है। सो रिसेंटली जिस मस्जिद में मॉडिफिकेशन किया गया वो पड़ता है Yunnan province में, जो कि आप यहाँ मैप में देख सकते हैं। और जहां तक बात रहा शिनजियांग प्रोविंस के, तो यहाँ के लोग टर्किक ओरिजिन के हैं। कहने का मतलब है कि ये मिडिल ईस्ट या सेंट्रल एशिया ओरिजिन के हैं, जहां पे इनका जो फिजिकल अपीयरेंस होता है वो इन सब जगह के लोगों से मिलता है और इनका जो ट्रेडिशनल काम है वो भी मेन लैंड चाइना से मैच नहीं करता है। तो कहने का मतलब है कि इनका कोई भी ऐसा काम नहीं है जो मेन लैंड चाइना से मैच करता हो, या इनफैक्ट जो han dynasty के लोग हैं या इनफैक्ट जो हान एथनिसिटी के लोग हैं उनसे मैच करता हो। तो ये भी एक वजह है कि क्यों शिनजियांग प्रोविंस में गवर्नमेंट ऑफ चाइना का काफी स्ट्रॉन्ग क्रैकडाउन होता है और इसके बारे में मल्टीपल रिपोर्ट्स पब्लिश किए गए हैं। अगर हम द गार्जियन के इस आर्टिकल को फॉलो करें तो हमें मालूम पड़ता है कि Yunnan province में जिस मस्जिद को रीमॉडिफाई किया गया ये चाइना का one of the biggest mosque था। जैसा कि मैंने बताया कि ये लगभग 21,000 square meter में फैला हुआ था। वहीं पे हम देख सकते हैं ये सैटेलाइट इमेज 2022 को हम 2024 से कंपेयर कर सकते हैं, किस तरीके से सिस्टमैटिक तरीके से पूरा का पूरा बिल्डिंग का जो नक्शा है, खास करके उसके जो रूफ का एरिया है उसे चेंज कर दिया गया। वहीं पे साल 2018 में एक गवर्नमेंट का डेटा लीक होता है जहां पे ये बताया जाता है कि किसी भी तरीके से जो मुस्लिम आइडेंटिटी है उसको तोड़ा जाए और उसके बदले में जो कंस्ट्रक्शन है उसे ना या उसे कम किया जाए, और साथ में अगर कहीं पे भी कंस्ट्रक्शन होता है तो उसको इस तरीके से बनाया जाए ताकि वहां पे han dynasty के जो इंप्रेशन है वो दिखाई पड़ने चाहिए। और वहीं पे अगर बात किया जाए चाइना में मुस्लिम पॉपुलेशन का, तो उनको ये मालूम था कि slowly and gradually government of China उनके जो भी बड़े-बड़े या सिग्निफिकेंट मॉस्क हैं या तो उसको वो तोड़ देगा या तो किसी भी तरीके से उसमें इतने सारे मॉडिफिकेशन कर देगा कि उसे अब मस्जिद कहना भी गलत रहेगा। और बदले में अगर कोई प्रोटेस्ट करता है गवर्नमेंट ऑफ चाइना के खिलाफ में तो इतना स्ट्रॉन्ग क्रैकडाउन होता है कि शायद लोग उस क्रैकडाउन को देख के बोलने का हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं। अगर वहीं पे बात किया जाए शिनजियांग प्रोविंस में रहने वाले मुस्लिम रिलीजन के लोगों का, तो साल 2014 में गवर्नमेंट ऑफ चाइना एक बहुत ही स्ट्रिक्ट प्लान के साथ आते हैं, जहां पे उनका सिंगल मोस्ट एजेंडा होता है कि किसी भी तरीके से अगर कोई पब्लिकली इस्लाम रिलीजन को फॉलो कर रहा है या किसी भी तरीके से साइन या सिंबल दिखा रहा जिससे ये लगे कि वो इस्लाम रिलीजन को फॉलो करता है, तो उनके ऊपर भी क्रैकडाउन करने का फैसला लिया गया या इनफैक्ट उनके ऊपर भी क्रैकडाउन किया गया। वहीं पे अगर बात किया जाए फाइनेंशियल टाइम्स के रिपोर्ट का, तो साल 2018 से लेकर 24 तक लगभग 2300 से भी अधिक मस्जिदों को या तो तोड़ दिया गया या तो उसमें इतने सारे चेंजेस कर दिए गए हैं कि वो अब मस्जिद ही नहीं रहा। तो अगर हम इस वीडियो को सिंपली कंक्लूड करना चाहें तो हमें समझ में आता है कि अगर सामने वाला देश आपके ऊपर डिपेंडेंट है और अगर आपके पास इतना कैपेबिलिटीज है कि आप उसको लोन दे के रखें, तो शायद चांसेस ना के बराबर होते हैं जहां पे वो देश किसी भी तरीके से आपके इंटरनल मैटर में दखलंदाजी करेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.